ही गाईज विल्कम बैक तो मैं चैनल तो कैसे हैं आप सब आज का मेरा वीडियो करवा चौथ स्पेसल है आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से सेर करने वाली हूँ कि सुहाग की थाली में क्या क्या चीजे होनी चाहिए तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दो कि सुहाग की थाली पूझा के बाद हम अपनी सास को देते हैं अगर आपकी सास नहीं है तो आप किसी भी सुहागन को दे सकती है वैसे देने को तो आप बहुत चीज़े दे सकते हैं लेकिन जो चीज़े important है वो मैं यहाँ पर सेर क सारी के साथ पेटिकोट और बलाउज भी है अगर आप सक्षम नहीं है तो आप सिर्फ बलाउज का कपड़ा भी दे सकते हैं इसके बाद सुहाग की थाली में फल रखना होता है आप कोई भी पांच फल रख सकते हैं बिंदी सिंदूर मैंने यहाँ पर सुखा सिंदूर लिया है आप चाहे तो लिक्विड भी ले सकते हैं इसके बाद मैंने लिया है नेल पेंट चूरिया या फिर आप लहटी भी दे सकते हैं इसके बाद फेस क्रीम आपकी सासुमा जो भी क्रीम लगाती है आप दे सकते हैं इसके बाद यहाँ पर मैंने रखा है बिच्वा आप चाह इसके बाद महावर इसके अलावा आपको रखना होता है दक्षना जितनी आपकी एक्षा हो इसके बाद आपकी एक्षा है कि आप और भी चीज़े एड कर सकते हैं बट यह सब important होती है यह सब होनी ही चाहिए इसके अलावा आप मिठाई रख सकते हैं मीठे में कुछ भी रख प्ली चानल को सब्सक्राइब कर लीजए और सब्सक्राइब करने के बाद एक घंठी का बटन आएगा उसको भी प्रेस कर दीजेगा ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए थैंक यू बाबाई लव यू